बिहार टॉपर सीरीज के एक और महत्वपूर्ण वीडियो क्लास में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा 2023 के लिए बिहार टॉपर सीरीज के अंतर्गत डेली हम लोग आपके सभी विषय की वीडियो क्लास की चर्चा कर रहे हैं। इसमें शुरू से हम लोग math, science, social science, Hindi का भी मॉडल पेपर की चर्चा कल किए थे। आज हम लोग संस्कृत की मॉडल पेपर की चर्चा करेंगे, क्योंकि मैं शुरू में ही बता दिया था जब बिहार टॉपर सीरीज की शुरुआत हो रहा था कि इसके अंतर्गत हम लोग आपके सभी subject math, Hindi, Sanskrit, English, science, social science सभी विषय के ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव प्रश्न की चर्चा इतना कर लेंगे कि जिससे बाहर कोई प्रश्न नहीं आएगा। तो आप अगर इस चैनल के सब्सक्राइबर हैं तो आपको मालूम है डेली इवनिंग में आपके लिए क्लास अपडेट किया जाता है। अगर आप सब्सक्राइब नहीं किए और मैट्रिक बोर्ड परीक्षा 2023 में आप देने जा रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और डेली इवनिंग में क्लास कीजिए, लाइव चैट में आंसर देने का प्रयास कीजिए, क्योंकि हम लोग सभी विषय की लगातार क्लासेस कर रहे हैं। और कोई भी क्लास छूटा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दिया हूं, वहां से जाकर आप देख सकते हैं बिहार टॉपर सीरीज के सभी महत्वपूर्ण वीडियो क्लास। चलिए एक संस्कृत के शानदार मॉडल पेपर की चर्चा करेंगे। यहाँ पे देखिए संस्कृत का सैंपल पेपर सह प्रैक्टिस सेट 2023 अर्थात कि 2023 बोर्ड परीक्षा के लिए जारी किया गया संस्कृत का एक शानदार मॉडल पेपर है। संस्कृत का एग्जाम भी 100 मार्क्स का होता है, 3 घंटा 15 मिनट आपको प्रश्न पत्र सॉल्व करने के लिए दिया जाएगा। इसी रूप में आपको प्रश्न पत्र मिलेगा। ध्यान से एक एक प्रश्न को आंसर दीजिएगा। हम लोग यहाँ पे सबसे पहले ऑब्जेक्टिव प्रश्न की चर्चा करेंगे। 100 तक ऑब्जेक्टिव प्रश्न है, 50 का उत्तर आपको देना है ओएमआर सीट पे, यहाँ पे आपको कमेंट करके देना है। लेकिन आज की इस वीडियो में पूरा 100 में 100 हम लोग ऑब्जेक्टिव प्रश्न की चर्चा करेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस मॉडल पेपर को तैयार करते समय दो बातों पर फोकस किया गया है। एक कि आपके संपूर्ण संस्कृत का आपका रिवीजन हो जाए और दूसरा कि यहाँ पे सिर्फ वीवीआई प्रश्न की हम लोग चर्चा करेंगे जिनके पूछे जाने की संभावना सबसे ज्यादा है। अर्थात कि पूरा 100 में 100 प्रश्न अगर आप देख लेते हैं, समझ लेते हैं, याद करके जाते हैं एग्जाम में, तो संस्कृत का एग्जाम में आपके यहाँ से सीधे सीधे प्रश्न टकराएगा पेपर में। चलिए एक एक प्रश्न को लेकर समझते हैं कि क्या सही उत्तर होगा। आपको काम क्या करना है कि एक एक प्रश्न का उत्तर देना है, नहीं मालूम है तो उस प्रश्न का सही और सटीक उत्तर जो मैं बताऊंगा उसे याद करते चलिएगा। चलिए आ गया पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पे। आप जानते हैं संस्कृत में आपको संस्कृत का बुक पढ़ना है, उसके अतिरिक्त संस्कृत व्याकरण भी पढ़ना है। तो पहला प्रश्न आपके संस्कृत के बुक से है कि चालुक्य वंश के राजा कौन थे। यहाँ पे क्या था, चालुक्य वंश के राजा कौन थे। ध्यान से यहाँ पे समझिएगा, यहाँ पे है राजा कौन थे। चलिए बताएंगे सभी विद्यार्थी कि इसमें से चारों ऑप्शंस में से चालुक्य वंश के राजा कौन थे। आपसे प्रश्न यही पूछा जा रहा है। ऑप्शन है कि आदित्य थे, कि दंडी, कंपन राय, कि चंद्रादित्य। कौन थे चालुक्य वंश के राजा, प्रश्न यही पूछा जा रहा है। तो चंद्रादित्य आप जानते हैं चालुक्य वंश के राजा थे। किस चैप्टर में मिलेगा, संस्कृत साहित्य लेखिका चैप्टर है उसी में है। देखिए संस्कृत को मैं शुरू में आपको रणनीति भी इस चैनल पे आपको मिल जाएगी कैसे संस्कृत में 100 में 100 आप कर सकते हैं। उस समय भी मैं आपको बताया था कि संस्कृत में आपको बुक को हिंदी में पढ़ लेना है और मैं बुक के आपके जो भी चैप्टर है, एक चैप्टर मंगलम से लेकर शास्त्रकारा तक पूरा चौदह चैप्टर, उसको चौदह वीडियो क्लास में मैं कंप्लीट करा दिया हूं। अगर आप क्लास नहीं देखेंगे तो आपको क्या करना है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइए और Bihar board class 10th Sanskrit के नाम से एक प्लेलिस्ट मिल जाएगा, उसमें चैप्टर वाइज सभी क्लास आप देख सकते हैं एक से लेकर चौदह तक। तो मैं पूरा चैप्टर वहां पे हिंदी में आपको पढ़ा दिया हूं, तो वहां से अगर आप देख लेंगे तो देखिए कैसे हिंदी में प्रश्न आ रहा है, भले ही संस्कृत का चैप्टर है लेकिन हिंदी में प्रश्न पूछा जा रहा है, आपको हिंदी में जवाब देने में कोई दिक्कत नहीं होगा। तो पूरा मैं पहले ही पढ़ा दिया हूं, तो वहां से आप देख सकते हैं। तो चालुक्य वंश के राजा कौन थे सर? चंद्रादित्य थे। काफी शानदार। आगे बढ़ेंगे सर, दूसरे नंबर प्रश्न की बात करेंगे। संस्कृत से दूसरा नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पे है। प्रश्न आपसे कह रहा है कि अच्युत राय की पत्नी कौन थी? सेम चैप्टर संस्कृत साहित्य लेखिका चैप्टर से प्रश्न है। सभी विद्यार्थी सही आंसर दो का option A B C D जो आपको सही लग रहा है उसका जवाब देने का प्रयास कीजिए। नहीं मालूम है तो मैं सही उत्तर बताऊंगा तो उसे याद कर लेंगे। कह रहा है सर कि अच्युत राय की पत्नी कौन थी, प्रश्न आपसे यही पूछा जा रहा है। तो जो भी विद्यार्थी कह रहे हैं कि तिरुमलंबा थी, बिल्कुल सही। तिरुमलंबा का महाकाव्य आप पढ़े होंगे, वरदाम्बिका पारिण्य नामक जो चंपू महाकाव्य लिखी थी, वही अच्युत राय की पत्नी तिरुमलंबा। तो आपका ऑप्शन सी दूसरा का सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते तीसरे नंबर प्रश्न की बात करेंगे। ध्यान से समझते चलिए, संस्कृत है, इसमें अगर बुक आप पढ़े होंगे, नहीं पढ़े तो मैं बोला इस चैनल पे सभी क्लासेस उपलब्ध है, आपको क्लास खत्म होगा लिंक मैं उसका भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आप क्लासेस सभी देख लीजिए, संस्कृत में कोई दिक्कत नहीं होगा। तीसरा नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पे है, जल्दी से सभी विद्यार्थी पढ़ेंगे और आंसर देने का प्रयास करेंगे। कह रहा है केशांत संस्कार किसके अंतर्गत होता है? केशांत संस्कार इसमें से किसके अंतर्गत होता है? प्रश्न आपसे यही पूछा जा रहा है। जन्म के बाद की, जन्म के पूर्व की, विवाह की, शिक्षा काल अर्थात कि शैक्षिक जो शैक्षणिक जो संस्कार होते हैं, शिक्षा संबंधी संस्कार, उसके अंतर्गत आता है। तो केशांत संस्कार भारतीय संस्कारा पाठ में जो कुल सोलह संस्कार की बात किया जाता है उसमें बताया जाता है कि शिक्षा काल के संस्कार अर्थात कि शैक्षणिक संस्कार के अंतर्गत केशांत संस्कार आता है। यहाँ पे मैं पूरा संस्कार से देखिए काफी प्रश्न आएगा एग्जाम में, पूरा मैं डिटेल में समझा दे रहा हूँ, ध्यान से इसको समझ कर कर रख लेना है आपको ताकि एग्जाम में कोई दिक्कत नहीं हो। जन्म के पूर्व अर्थात कि जन्म के पहले आपके संस्कार की संख्या तीन है, आपको याद रखना है। और जन्म के बाद जिसे हम लोग शैशव अवस्था का संस्कार बोलते हैं, शैशव संस्कार, उसकी संख्या छह है। और शिक्षा संबंधी संस्कार जो है शिक्षा काल का पांच है। एक गृहस्थ संस्कार जिसे विवाह संस्कार के नाम से जानते हो एक है, और एक मरने के बाद मरणोपरांत जो संस्कार होता है अंतिम अंत्येष्टि संस्कार वो एक होता है। तो देखिए अपना हो गया छह तीन नौ एक दस एक ग्यारह पांच सोलह, कुल संस्कार सोलह। याद रखेंगे जन्म के पूर्व संस्कार तीन, शैशव काल के संस्कार छह, और उसके बाद अर्थात कि जन्म के बाद के संस्कार छह, और उसके बाद गृहस्थ संस्कार एक, अंत्येष्टि संस्कार एक, और शिक्षा काल के पांच संस्कार। शिक्षा काल के पांच संस्कार के अंतर्गत ही आपका आता है केशांत संस्कार। तो ऑप्शन डी सही आंसर याद रखेंगे। याद करते चलिएगा सभी प्रश्न को। चौथा नंबर प्रश्न कराए, गृहस्थ काल में कितने संस्कार होते हैं? तो अभी मैंने ऊपर बता दिया कि गृहस्थ संस्कार कितना होता है, वही प्रश्न आ रहा है। सीधे सीधे सही और सटीक उत्तर क्लास में अगर आपका ध्यान होगा तो चौथे नंबर प्रश्न का उत्तर दीजिए कि गृहस्थ काल में कितने संस्कार होते हैं। तो जो भी विद्यार्थी कह रहे हैं कि सर चौथा का सही आंसर है ऑप्शन ए एक, आपका चला आंसर बिल्कुल सही है। मैं आपको शुरू में ही बता दिया कि गृहस्थ काल में एक संस्कार होता है जिसका नाम है विवाह संस्कार। आगे बढ़ते हैं, पांच नंबर प्रश्न की बात करें तो कह रहा है प्राचीन काल में शिष्यों को क्या कहा जाता था। ये प्रश्न कई बार पूछा है Bihar board, इसको ध्यान से याद कर लीजिएगा। पहले आंसर देने का प्रयास कीजिए, चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पे है। प्राचीन काल में शिष्यों को क्या कहा जाता था? छात्र की, ब्रह्मचारी की, धनुर्धारी की, अंतेवासी। तो आपके बुक में लिखा गया है संस्कारा पाठ में कि प्राचीन काल में शिष्यों को ब्रह्मचारी कहा जाता था, तो ऑप्शन बी पांच का सही आंसर हो जाएगा। एक एक प्रश्न का उत्तर देते चलिए, सभी प्रश्न आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है, तो जो भी प्रश्न आपको नहीं मालूम है उसे याद करते चलेंगे। छठे नंबर प्रश्न की बात करें तो प्रश्न कह रहा है कि मंदाकिनी नदी किसके तालाब के समान दिखाई पड़ रही है। मंदाकिनी वर्णनम चैप्टर से प्रश्न है कि मंदाकिनी नदी किसके तालाब के समान दिखाई दे रही है, इंद्र के, कि विष्णु के, कि कुबेर के, कि शिव के। आपको बताना है चारों में से क्या सही उत्तर है। छठा नंबर प्रश्न लिखिए और उसका जो भी आपको सही उत्तर लग रहा है उसका ऑप्शन लिखकर कमेंट कर देना है आपको। तो जो भी विद्यार्थी कह रहे हैं कि सर छठा का सही आंसर है ऑप्शन सी, आपका चला आंसर बिल्कुल सही है। मंदाकिनी वर्णनम पाठ में मंदाकिनी नदी का वर्णन करते हुए राम सीता से कहते हैं कि ये जो नदी है ये कुबेर के पुरस्कारनी नदी के समान है, तो ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा छठा का। आगे बढ़ेंगे सर, सातवें नंबर प्रश्न की बात करें तो कह रहा है कि राम किसे संबोधित करते हुए मंदाकिनी नदी का वर्णन करते हैं। तो अभी इसका जवाब मैंने ऊपर वाले प्रश्न में जब हम लोग समझ रहे थे तो किसको संबोधित करते हुए, ऑप्शंस चारों है, जल्दी से आंसर देंगे, सीता की, लक्ष्मण की, केवट की, वाल्मीकि। तो पूरे पाठ में आप बार बार आया है कि हे सीते, हे विशालाक्षी सीते, तो राम जो है सीता को संबोधित करते हुए मंदाकिनी नदी का वर्णन करते हैं, तो ऑप्शन ए सही आंसर कर देना है सात नंबर प्रश्न का। सोचिए अगर हिंदी में आप सभी बुक को पढ़े हैं, जो मैं काफी दिन पहले आपको पढ़ा दिया हूं इस चैनल पे, तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगा किसी भी प्रश्न का उत्तर देने में। चलिए आगे बढ़ेंगे सर, आठ नंबर प्रश्न की बात करें तो प्रश्न कह रहा है कि रंग बिरंगे तटों वाली नदी कौन है। बउआ टाइप प्रश्न है, रंग बिरंगे तटों वाली नदी कौन है? गंडक है कि यमुना है कि मंदाकिनी है कि सरस्वती है? जल्दी से सभी विद्यार्थी पहले आंसर देने का प्रयास कीजिए। इजी प्रश्न एग्जाम में भी आपको सबसे पहले खोज कर बनाना है, ये सब प्रश्न आपको गलत नहीं करना है। आठ नंबर प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा, आंसर देने का प्रयास करेंगे। कह रहे रंग बिरंगे तटों वाली नदी कौन है सर? तो मंदाकिनी। शुरू में ही राम कह रहे हैं सीता से कि इस रंग बिरंगे तटों वाली मंदाकिनी नदी को देखो, तो ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे सर, नौ नंबर प्रश्न, काफी शानदार प्रश्न आ गए आपके स्क्रीन पे। कह रहा है प्रश्न आपसे कि भारत महिमा पाठ का प्रथम श्लोक किस पुराण से लिया गया है?
भारत महिमा पाठ का जो पहला श्लोक है, देखिए जो मंगलम पाठ में श्लोक है पांच, उसको, और जो भारत महिमा पाठ में पांच श्लोक है इसको, कौन सा श्लोक किस पुराण से लिया गया है याद रखेंगे, और मंगलम पाठ में कौन सा श्लोक किस उपनिषद से लिया गया है इसको जरूर रट जाइएगा, क्योंकि यहाँ से जरूर प्रश्न आएगा ही आएगा। जैसे यही प्रश्न आ जाएगा एग्जाम में सीधे सीधे, तो इसका सही आंसर आप क्या करेंगे, भारत महिमा पाठ का प्रथम श्लोक किस पुराण से लिया गया है? ऑप्शन से आपके भागवत पुराण, शिव पुराण, विष्णु पुराण, गणेश पुराण। जल्दी से बताइए किससे लिया गया है। तो अगर आप भारत महिमा पाठ पढ़े होंगे तो कहेंगे सर इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, बिल्कुल सही, विष्णु पुराण से भारत महिमा पाठ के प्रथम श्लोक लिया गया है। भारत महिमा पाठ में मंगलम पाठ के भांति पांच श्लोक दिए गए हैं, जिसमें पहला श्लोक जो है जिसमें हम लोग पढ़ते हैं गायंती देवा किल गीत गानी, वो श्लोक विष्णु पुराण से लिया गया है। और दूसरा नंबर जो श्लोक है जिसमें हम लोग पढ़ते हैं कि अहो अमीसाम किमकारी शोभनम, फिर से समझिएगा पहला श्लोक क्या है भारत महिमा पाठ का, जिसका शुरुआत हो रहा है गायंती देवा किल गीत गानी, तो विष्णु पुराण से लिया गया है। और दूसरा श्लोक जो है अहो अमीसाम किमकारी शोभनम, जो भागवत पुराण से लिया गया है। और शेष तीन जो पद है वो आधुनिक काल के कवियों के द्वारा रचित पद है। तो याद रखेंगे भारत महिमा पाठ में पूरा बता दिया, क्योंकि एक प्रश्न मिलेगा, पहला श्लोक पूछेगा जिसका नाम है गायंती देवा किल गीत गानी, तो विष्णु पुराण। दूसरा श्लोक पूछे आपका अहो अमीसाम किमकारी शोभनम, तो भागवत पुराण। और तीसरा और चौथा और पांचवा तीनों श्लोक आधुनिक काल के श्लोक हैं। तो याद रखेंगे नौ नंबर प्रश्न का सर सही उत्तर है ऑप्शन सी। काफी शानदार, काफी विद्यार्थी मैं देख रहा हूं सही से उत्तर देना है। डेली इवनिंग में क्लास ज्वाइन करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, नोटिफिकेशन आपके पास जाएगा। या Telegram channel का लिंक मैं दिया हूं, टेलीग्राम पे भी काफी ज्यादा विद्यार्थी वहां पे भी जुड़े हुए हैं, वहां पे सभी पीडीएफ नोट्स उसके साथ क्लास शुरू करने से पहले वहां पे अपडेट भेज दिया जाता है। तो Telegram channel आप नीचे दिए गए लिंक से ज्वाइन हो सकते हैं, जो डिस्क्रिप्शन आप समझ रहे हैं, या नहीं मिलता है तो टेलीग्राम पे सर्च कीजिएगा इस चैनल का सही स्पेलिंग A r carrier point, जिसमें सभी विद्यार्थी लगभग इकतालीस हजार से ज्यादा विद्यार्थी जुड़े हैं, उसमें आप जुड़ सकते हैं। दस नंबर प्रश्न क्या कह रहा है, भगवान कहाँ जन्म लेना चाहते हैं? सभी विद्यार्थी आंसर देंगे तूफानी लाल की तरह तूफान मचाते हुए कि भगवान कहाँ जन्म लेना चाहते हैं। ऑप्शन है आपके भारत में, कि विदेश में, कि घर में, कि आकाश में। जल्दी से इसका सही और सटीक उत्तर देने का प्रयास कीजिए। दस नंबर प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा, देखते हैं कौन विद्यार्थी सबसे पहले इसका आंसर दे पाता है। पूरे सौ में सौ आज स्कोर करके आपको जाना है क्लास से, सौ में सौ ऑब्जेक्टिव प्रश्न का सही उत्तर क्लास में मैं बताऊंगा आपको। अगर मान लीजिए आपको संस्कृत नहीं आता है तभी सौ प्रश्न याद कर लेंगे, तो ये सभी गेस प्रश्न है। तो क्या कह रहा है, भगवान कहाँ जन्म लेना चाहते हैं? तो जो भी विद्यार्थी कह रहे हैं भारत में, आपका आंसर बिल्कुल सही है ऑप्शन ए। आगे बढ़ेंगे सर, ग्यारह नंबर प्रश्न कह रहा है क्षमा किसको मारता है? क्षमा जो है वो किसको मारता है? नीति श्लोक का पाठ से प्रश्न है। तो क्षमा जो है वो क्रोध को मारता है, बिल्कुल सही ऑप्शन सी। नीति श्लोक का पाठ में हम लोग पढ़ते हैं कि अगर हम किसी पे क्रोध आ रहा है उसको क्षमा कर देंगे तो क्रोध का कारण क्या है कि उसको हम दंड देना चाहते हैं, इसलिए हम क्रोधित हैं। जब क्षमा कर दिए तो क्रोध ऑटोमेटिक समाप्त हो गया। तो इसलिए कहा जाता है कि क्षमा जो है वो क्रोध को मारता है। तो ग्यारह का सही आंसर है ऑप्शन सी। आगे बढ़ते हैं बारह नंबर प्रश्न कह रहा है शिक्षक दलित बालक को कहाँ ले गया?
शिक्षक जो है वो दलित बालक को कहाँ ले गए? प्रश्न यही पूछा जा रहा है। दिल्ली की विद्यालय की बाजार की घर। तो राम परवेश राम अर्थात की करमवीर कथा जो मैं पाठ आपको पढ़ाया था इस चैनल पे हिंदी में या कहीं पे भी आप पढ़े होंगे तो उसमें आपको मिलता है कि शिक्षक जो है वो दलित बालक को खेलते हुए देखते हैं राम परवेश राम को सड़क पे, तो वहां से उसको लेकर जाते हैं विद्यालय में शिक्षा देने के लिए। तो ऑप्शन बी सही आंसर कर देना है बारह नंबर प्रश्न का। चलिए काफी शानदार, आगे बढ़ेंगे सर, तेरह नंबर प्रश्न की बात करेंगे। प्रश्न कर रहा है किस गांव में निर्धन लोग रहते हैं? सेम चैप्टर करमवीर कथा पाठ से प्रश्न है। रामपुर में कि भीखन टोला में कि रामनगर में, आगे ऑप्शन है कि दिल्ली में। बताइए किस गांव में निर्धन लोग रहते हैं? तो संस्कृत का सवाल है, तो संस्कृत के आपके चैप्टर करमवीर पाठ में बताया जा रहा है कि भीखन टोला में निर्धन लोग रहते थे, तो ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा तेरह का। तेरह का हो गया ऑप्शन बी भीखन टोला। आगे बढ़ेंगे सर, चौदह नंबर प्रश्न कह रहा है विद्यापति कौन थे? आपको बताना है कि विद्यापति अलस कथा में आए होंगे, तो वहीं पूछ रहा है विद्यापति कौन थे? लेखक की, कवि की, राजा की, मंत्री। देखते हैं हमारे कौन तूफानी लाल छात्र इसका सबसे पहले आंसर दे पाता है। चौदह नंबर लिखना है आपको कमेंट में, और ए बी सी डी जो भी आपको सही उत्तर लगता है उसको कमेंट कीजिए। विद्यापति कौन थे, प्रश्न यही पूछा गया है। तो चौदह नंबर प्रश्न का जो भी विद्यार्थीगण कमेंट किए कि सर विद्यापति एक कवि थे, तो आपका चला आंसर बिल्कुल सही है। विद्यापति आप जानते हैं एक प्रसिद्ध मैथिली कवि थे, तो ऑप्शन बी सही आंसर कर देना है। पंद्रह नंबर प्रश्न करे संसार में बच्चों का सच्चा रक्षक कौन है? ये संस्कृत, ये भी सेम चैप्टर है, संस्कृत के अलस कथा पाठ में जो श्लोक है उसी में प्रश्न आया है, वहीं से पूछा जा रहा है कि संसार में बच्चों का सच्चा रक्षक किसे माना गया है? माता को, पिता को, भाई को, बहन को। जल्दी से पंद्रह नंबर प्रश्न का सही उत्तर देने का प्रयास कीजिए। तो पंद्रह नंबर प्रश्न का क्या उत्तर होगा, आपको सिर्फ पंद्रह नंबर लिखना है। जल्दी से देखिए, मैथ है नहीं, मैथ की हम लोग क्लास करते हैं, साइंस का वहां मैं बिल्कुल आपको डिटेल में बताता हूं, लेकिन यहाँ पे क्या है कि सीधे सीधे अगर आप पढ़े होंगे तो आंसर देंगे पंद्रह का ए बी सी डी जो भी लग रहा है आपको उत्तर। अगर नहीं पढ़े हैं तो मैं जो सही उत्तर बताऊंगा उसे याद कर लीजिएगा। तो जो भी विद्यार्थी, काफी विद्यार्थी मैं देख रहा हूं कमेंट कर चुके हैं पंद्रह का सही उत्तर ऑप्शन है आपका, चला आंसर बिल्कुल सही है। आपका संस्कृत का तैयारी शानदार है। अभी भी समय है, संस्कृत के सभी बुक को आपको पढ़ जाना है हिंदी में। संसार के बच्चों का रक्षक आपका माता को माना गया है, तो ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। इसमें एक श्लोक है, जो श्लोक आपको शायद याद होगा, मैं आपको पढ़ के भी सुना दे रहा हूं। देखिए पूरा चैप्टर मैं आपको पढ़ा चुका हूं हिंदी में, तो वहां पे एक श्लोक आता है कि पतिरेव गति स्त्री नाम, बाला नाम जननी गति, नालसा नाम गति कचिलो के कारुणिकिम बिना। अर्थात इस श्लोक का अर्थ क्या है कि स्त्रियों की गति उनके पति से है, स्त्रियों की गति उनके पति से है, बालकों की गति उनके माता से है, और उसी प्रकार आलसियों का गति कारुणिक अर्थात कि जो दयालु पुरुष हैं उन्हीं से है। तो ये श्लोक का यही अर्थ है, इसी से प्रश्न पूछा गया था। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं सोलह नंबर प्रश्न करें क्षमा राव ने किसकी रचना की? आगे संस्कृत साहित्य लेखिका चैप्टर से प्रश्न कि पंडिता क्षमा राव जो आधुनिक काल की सर्वश्रेष्ठ संस्कृत साहित्य लेखिका है, उसकी रचना इसमें से कौन है? मधुरा विजयम है कि ग्राम ज्योति है कि शंकर चरित है कि नीति श्लोक है? तो आप जानते हैं क्षमा राव का जब नाम आएंगे तो शंकर चरित इनकी रचना है, ऑप्शन सी। और शंकर चरित में इन्होंने क्या लिखा था? तो पंडित क्षमा राव के पिता का नाम था शंकर पांडुरंग। सभी मैं बुक का पूरा लाइन बाय लाइन आपको पढ़ाया हूं, वहीं से मैं आपको बता रहा हूं, आपको भी याद होना चाहिए अगर क्लास में आप होंगे तो। तो शंकर चरित्र की रचना है क्षमा राव का। क्षमा राव के पिता का नाम था शंकर पांडुरंग और उन्हीं के जीवनी पर आधारित, वो भी खुद एक प्रकांड विद्वान थे, तो वही अपने शंकर पांडुरंग अपने पिता के जीवनी पर क्षमा राव ने शंकर चरित्रम की रचना की। तो ऑप्शन सी। काफी विद्यार्थी मैं देख रहा हूं शुरू से लेकर अभी तक क्लास में बने हुए हैं और 16 तक का प्रश्न का सही से उत्तर देते आ रहे हैं। तो पूरा 100 प्रश्न का आपका अभ्यास होगा। संस्कृत में कुछ नहीं जानते होंगे, इतना 100 याद कर लीजिए, यहां से सीधे सीधे प्रश्न टकराएगा, क्योंकि अंतिम समय है, परीक्षा में बिल्कुल कम समय है, तो अंतिम समय में अंतिम गेस प्रश्न की हम लोग चर्चा कर रहे हैं। 17 नंबर प्रश्न की बात करें चला तो प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि उपनिषद के अंतिम भाग में किसका सिद्धांत है। सीधे सीधे आपके मंगलम चैप्टर से प्रश्न है। देखिए शुरू से कैसे प्रश्न मिला है, एग्जाम में ऐसे ही आएगा। इसी टेक्निक को अपनाकर आपको एग्जाम में प्रश्न को सॉल्व करना सीखना है। शुरू से संस्कृत के पुस्तक से जो हम लोग पीयूषम पढ़ते हैं उसका हिंदी रूपांतरण से प्रश्न है, आगे संस्कृत व्याकरण से मिलेगा, बस संस्कृत का काम खत्म। कह रहा है उपनिषद के अंतिम भाग में किसका सिद्धांत है सर, प्रश्न यही पूछा जा रहा है। तो 17 नंबर प्रश्न का जो भी विद्यार्थी कमेंट किए हैं कि ऑप्शन ए आंसर बिल्कुल सही है। समझिए आप इस साल एग्जाम में तूफान मचाने जा रहे हैं। दर्शन शास्त्र, उपनिषद के अंतिम भाग में दर्शन शास्त्र के सिद्धांत को उपनिषद प्रकट करते हैं। ऑप्शन ए सही आंसर कर देना है। आगे बढ़ेंगे 18 नंबर प्रश्न, संस्कृत हिंदी, ये तो काफी आसान विषय होता है। इसको अगर हिंदी में कहानी है, कहानी एक दो बार पढ़ेंगे किसी प्रश्न का गलत उत्तर आपको नहीं देना पड़ेगा। कह रहा है पटना नगर में पालिका देवी कौन है? पाटलिपुत्र वैभवम जो दूसरा पाठ है संस्कृत का, उसी से प्रश्न लिया गया है सर कि पटना नगर में पालिका देवी किसको कहा जाता है? शीतल देवी को, कि काली देवी को, कि पटन देवी को, कि गौरी देवी को? तो हम लोग पढ़ते हैं कि पटना में जैसे ही हम एंट्री करते हैं तो पटना में पटन देवी का स्थान है, जिसे पटना का पालिका देवी माना जाता है सर। तो ऑप्शन सी 18 का सही आंसर हो जाएगा। काफी शानदार। आगे बढ़ेंगे सर, 19 नंबर प्रश्न की बात करें तो प्रश्न आपसे 19 नंबर कह रहा है कि योग सूत्र के रचनाकार कौन है। काफी शानदार शानदार प्रश्न मिला है, जल्दी से बताएंगे योग सूत्र के रचनाकार कौन है? पाणिनि है कि वररुचि है कि पतंजलि है कि भास है? बिहार टॉपर सीरीज के अंतर्गत देखिए आपको हर एक, जब तक इसका आंसर देने का प्रयास कीजिए, जो भी विद्यार्थी नए जुड़े हैं उनके जानकारी के लिए मैं बता रहा हूं कि हर एक विषय की क्लास हम लोग कर रहे हैं। मैथ का तो मैं कितना मॉडल पेपर की क्लास करा दिया हूं, अगर उतना आप देख होंगे मैथ तो मैं पूरा विस्तार से आपको समझाता हूं, तो एक भी प्रश्न उससे बाहर नहीं आएगा।
कोई भी क्लासेस नहीं छोड़ना है आपको, एग्जाम तक जो भी क्लासेज आ रहा है सभी क्लास कीजिए, सभी का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं, वहां से जाकर क्लास खत्म होगा तो देख लीजिएगा। Telegram channel से ज्वाइन रहेंगे तो वहां पे पीडीएफ आपके लिए भेजा जाता है। कह रहा है योग सूत्र के रचनाकार कौन है? ऑप्शन, ऑप्शन आपके सामने है पाणिनि, वरुचि, पतंजलि, भास। जल्दी से बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा 19 का। तो जो भी विद्यार्थी कहना है योग तो आएगा तो पतंजलि का नाम आएगा, बिल्कुल सही। पतंजलि ये ऋषि हुआ करते थे, ये आपके रामदेव वाला पतंजलि का बात नहीं हो रहा है, ये पतंजलि ऋषि उन्हीं का योग सूत्र है, तो ऑप्शन सी सही आंसर कर देंगे 19 का। आगे बढ़ते हैं सर 20 नंबर प्रश्न कह रहा है याज्ञवल्क्य ने आत्म तत्व की शिक्षा किसको दी? जल्दी से बताएंगे। याज्ञवल्क्य ने आत्म तत्व की शिक्षा किसको दिया था? मैत्रेयी को, कि गार्गी को, कि सुलभा को, कि रामभद्रांबा को? तो याज्ञवल्क्य ऋषि की पत्नी का नाम था मैत्रेयी, इन्हीं को इन्होंने आत्म तत्व की शिक्षा दिया था, इनको दर्शन शास्त्र में भी रुचि था, तो ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा 20 का। काफी शानदार। आगे बढ़ते हैं सर 21 नंबर प्रश्न की बात करते हैं। करें कौन सी भूमि पवित्र और ममतामयी है? काफी सीधे सीधे भारत महिमा पाठ से आपका प्रश्न है कि कौन भूमि पवित्र और ममतामयी है। बिल्कुल एग्जाम के लिए वीवीआई प्रश्न है। वन भूमि की, जल भूमि की, भारत भूमि की, अमेरिका। तो भारत महिमा पाठ में बताया जाता है कि भारत भूमि पवित्र और ममतामयी है गुरुजी, तो ऑप्शन सी सही आंसर कर देंगे 21 का। काफी शानदार, काफी विद्यार्थी सही शुरू से ही मैं देख रहा हूं क्लास में बने हुए सही और सटीक उत्तर कमेंट कर रहे हैं। याद करते चलिएगा, कोई प्रश्न का उत्तर गलत हो रहा है तो इसलिए मैं सही उत्तर बता रहा हूं कि आपको सही उत्तर याद रखना है। आगे बढ़ते हैं सर 22 नंबर प्रश्न, एग्जाम में सीधे सीधे प्रश्न आएगा आपको। यहाँ पे अगर क्लास में आप मेरे बात को ध्यान से सुन रहे हैं, प्रश्न पे आपका दिमाग है और उत्तर कमेंट कर रहे हैं, तो आपसे कोई प्रश्न गलत नहीं होगा। करें हितोपदेश में कहानियां किससे संबंधित है? हितोपदेश ग्रंथ इस चैप्टर से है, तो आपको दिमाग में आना चाहिए व्याघ्रपथि कथा का जब हम लोग इंट्रोडक्शन पढ़ते हैं, जो शुरुआत हो रहा है वहीं पे आता है हितोपदेश ग्रंथ। तो करें हितोपदेश में किसकी कहानी है? तो पशु पंछी की कहानी है। बिल्कुल सही सर, ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा 22 का। आगे बढ़ेंगे सर, बात करेंगे आपके 23 नंबर प्रश्न। 23 नंबर प्रश्न कह रहा है आपसे कि पथिक कहाँ फंस गया। अगर पथिक कथा से जो है आपका ये प्रश्न है, सेम चैप्टर जो ऊपर वाला था कि पथिक कहाँ फंस गया सर, प्रश्न यही पूछा जा रहा है। तो पथिक कीचड़ में फंस गया गुरुजी, तो ऑप्शन डी याद रखेंगे। चलिए जल्दी जल्दी आंसर दीजिए, पूरे 100 में 100 की समाप्ति हमको करना है आज ही के क्लास में। कह रहा है युवा अवस्था में दुराचारी कौन था? युवा अवस्था में दुराचारी कौन था? प्रश्न आपसे यही पूछा जा रहा है। जो भी विद्यार्थी संस्कृत के पूरे बुक को हिंदी में पढ़े होंगे उनको उत्तर देने में कोई दिक्कत नहीं होगा। तो युवा अवस्था में बाघ कहता है कि वो युवा अवस्था में काफी दुराचारी था, जिसकी वजह से नाखून है वो भी गल गए, वो खुद बूढ़ा बीमार हो गया है और उसके पत्नी बच्चे मर गए हैं, क्योंकि वो किसको फंसाने के लिए बोल रहा था? तो पथिक को। तो बाघ जो है युवा अवस्था में दुराचारी था सर, ऑप्शन सी याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं 25 नंबर प्रश्न, करें भारत भूमि का गान कौन करते हैं? मैं ऊपर आपको बता रहा था कि भारत भूमि का गान कौन करते हैं, तो भारत में पाठ में पहले चैप्टर में कि गायंती देवाह किल गीत गानी।
तो देवतागण जो है इसके गुणगान करते हैं, तो ऑप्शन डी सही आंसर कर देंगे 25 नंबर प्रश्न का। आगे बढ़ेंगे सर 26 नंबर प्रश्न कह रहा है देवगण क्या गाते हैं? तो गायंती देवाः किल गीतकानी, तो देवगण क्या गाते हैं सर? गीत गाते हैं, बिल्कुल सही। 26 का हो जाएगा ऑप्शन डी। सीधे सीधे प्रश्न पढ़िए, इसमें कुछ भी आपको सॉल्व नहीं करना और जो भी आपको उत्तर सही लग रहा है उसे उत्तर कमेंट कर देंगे। कह रहे मोक्ष प्रदान करने वाली भूमि कौन सी है? मोक्ष प्रदान करने वाली भूमि कौन है? भारत है कि श्रीलंका है कि चीन है कि इराक है? तो ये सर बउआ टाइप प्रश्न है, एक ही देश के बारे में हम लोग को संस्कृत में पढ़ना है, भारत में भारत देश, तो भारत ही होगा, बिल्कुल सही। ऑप्शन ए 27 का सही आंसर कर देना है। 28 नंबर प्रश्न कह रहा है कि गोविंद सिंह सिख संप्रदाय के कौन से गुरु थे? कितने नंबर वाले गुरु थे यही पूछा जा रहा है, अर्थात कि कितने स्थान पे आ रहे थे। तो गोविंद सिंह सिख संप्रदाय के सातवें थे कि आठवें कि नौवें कि दसवें? प्रश्न यही पूछा जा रहा है सर, तो याद रखेंगे दसवें नंबर पे आते हैं, इनका स्थान है, तो ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। प्रत्येक प्रश्न को याद जरूर कर लीजिएगा, नहीं तो एग्जाम में सीधे सीधे प्रश्न आएगा तो वहां पे आपको पछताना पड़ेगा कि काश आप याद करके गए रहते तो आपका सौ में सौ आता संस्कृत में भी। उनतीस नंबर प्रश्न कह रहा है कूटनिमित्तम काव्य के कवि कौन है? कूटनिमित्तम काव्य के कवि कौन है? उनतीस पर यही पूछा गया है, तो दामोदर गुप्त की रचना है कूटनिमित्तम काव्य, तो ऑप्शन बी कहां पे मिलेगा? पाटलिपुत्र वैभवम पाठ में। तीस नंबर प्रश्न की बात करें सर, तो प्रश्न कर रहा है राजशेखर की रचना कौन सी है? को बताना है राजशेखर की रचना कौन सी है। सेम चैप्टर पाटलिपुत्र वैभवम चैप्टर से प्रश्न लिया गया है, तो हम जानते हैं कि जैसे हम ऊपर पढ़ रहे थे यहाँ पे देखिए कि कूटनिमित्त काव्य दामोदर गुप्त की रचना है, वैसे ही सर राजशेखर की रचना काव्य मीमांसा है, तो याद रखेंगे ऑप्शन ए सही आंसर है। आगे बढ़ेंगे सर इकतीस नंबर प्रश्न कह रहा है प्रश्न आपसे कि सोने का कंगन ग्रहण करो ऐसा कौन बोल रहा था? सोने का कंगन ग्रहण करो ऐसा कौन बोल रहा था? प्रश्न यही पूछा जा रहा है, बाघ बोला कि पथिक बोला कि पशु बोला कि गाय बोला? तो हम लोग व्याघ्र पथिक कथा पाठ में पढ़ते हैं कि बाघ जो है आपके तालाब के किनारे स्नान करके हरे पथिक से बोलता था कि ये सोने का कंगन ग्रहण करो, तो ऑप्शन ए सही आंसर याद रखेंगे इकतीस का। आगे बढ़ेंगे सर बत्तीस नंबर प्रश्न की बात करें तो प्रश्न कह रहा है कि बूढ़ा बाघ क्या देना चाहता था? आपको बताना है कि बूढ़ा बाघ क्या देना चाहता था, तो सोने का कंगन की साइकिल की स्वर्ण कंगन की रुपया। तो ये साइकिल कहां से देगा, बाघ के पास साइकिल आ भी नहीं सकता है। तो बूढ़ा बाघ क्या देना चाहता था, तो सुवर्ण कंगन। देखिए सुवर्ण कंगन का अर्थ होता है सोने का कंगन, लेकिन ये बुक से पूछ रहा है, संस्कृत का क्वेश्चन है, तो सुवर्ण कंगनम लिखा है, तो इसी को सही आंसर करेंगे ऑप्शन सी। आगे बढ़ेंगे सर तैंतीस नंबर प्रश्न। प्रश्न आपसे कह रहा है कि दान किसे देना चाहिए। सभी प्रश्न एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है, तो याद करते चलेंगे। कह रहे दान किसे देना चाहिए, तो दान जो है वो गरीब को देना चाहिए, बिल्कुल सही है। बाघ बताता है आपको पथिक को लुभाने के लिए श्लोक पढ़ता है, उसमें बताता है कि रोगी को दवा देना चाहिए, गरीब को दान देना चाहिए। ऑप्शन डी सही आंसर कर देंगे तैंतीस का। आगे बढ़ेंगे सर चौंतीस नंबर प्रश्न।
करे क्रमवीर उत्साह से क्या प्राप्त करता है? तो क्रमवीर कथा पाठ से प्रश्न है, राम परवेश राम वाला जो चैप्टर है उसी से। क्रमवीर उत्साह से क्या पाता है सर? तो महत पद, बड़ा पद पाता है, तो ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा चौंतीस का। आगे बढ़ेंगे सर, पैंतीस नंबर प्रश्न करे राम परवेश राम ने कहाँ के पुस्तकालयों में पुस्तकों को आत्मसात किया? राम परवेश राम ने कहाँ के पुस्तकालय में पुस्तकों का आत्मसात किया? तो राम परवेश राम जब महाविद्यालय में गए तो वहां पे पुस्तकालय में बैठ के पुस्तकों को आत्मसात किए, तो ऑप्शन बी महाविद्यालय सही आंसर याद रखेंगे पैंतीस का। आगे बढ़ते हैं, काफी शानदार, काफी विद्यार्थी आंसर दे रहे हैं, अंत तक बने रहना है, पूरा प्रश्न लोग चर्चा करेंगे, एक मॉडल पेपर को समाप्त कर देंगे। करें राम परवेश राम ने किस परीक्षा में विश्वविद्यालय में प्रथम स्थान प्राप्त किया? राम परवेश राम ने किस परीक्षा में विश्वविद्यालय में प्रथम स्थान प्राप्त किया था? तो स्नातक के परीक्षा में, बिल्कुल सही ऑप्शन बी। जो भी विद्यार्थी मैं देख रहा हूं बुक को पढ़े हैं हिंदी में, वो जल्दी जल्दी सही और सटीक उत्तर देना है। जो भी नहीं पढ़े हैं तो उनके लिए चैनल को सब्सक्राइब करना है, प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइएगा, वहां पे Bihar board class tenth Sanskrit के नाम से प्लेलिस्ट मिल जाएगा, वहां पे सभी चैप्टर वाइज बिल्कुल सरल आसान भाषा में मैं आपको समझा दिया हूं संस्कृत, वहां से देख लेंगे, कोई भी दिक्कत नहीं होगा, क्लास में ही आपको संस्कृत का पूरा चैप्टर याद हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे सर, सैंतीस नंबर प्रश्न कह रहा है बिना पूछे बोलने वाला कौन होता है? बिना पूछे बोलने वाला कौन होता है? अपृष्टो बहुभाषते किसके लिए कहा गया है? तो मूर्ख के लिए, तो ऑप्शन ए पे है, तो बी सी डी पढ़ने की आवश्यकता नहीं, कमेंट कर देंगे। मूर्ख के तीन पहचान बताए गए हैं नीति श्लोका पाठ में कि जो बिना पूछे बहुत बोलता है, बिना बुलाए कहीं पे जाता है, अविश्वासी पे विश्वास करता है, तो उसे ही मूर्ख कहा गया है। तो ऑप्शन ए सही आंसर हो कर देंगे सैंतीस का। आगे बढ़ते हैं सर, अड़तीस नंबर प्रश्न करें नरक के कितने द्वार हैं? नरक के कितने द्वार हैं? नीति श्लोका पाठ से प्रश्न है, तो ऑप्शन ए जैसे ही आप पढ़ेंगे आपको बी सी डी पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, कमेंट कर देंगे सर। ऑप्शन ए नरक के नीति श्लोका पाठ में तीन द्वार नरक के बताए जाते हैं, काम क्रोध लोभ। काम क्रोध लोभ नरक के तीन द्वार हैं, तो ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं सर, थर्टी नाइन नंबर प्रश्न करें कुल अर्थात की वंश की रक्षा किससे होता है? ये भी सेम चैप्टर से है, नीति श्लोका पाठ से है कि कुल अर्थात की वंश की रक्षा किससे होता है? रूप से, कि योग से, कि चरित्र से, कि समाज से। सही उत्तर देने का प्रयास कीजिए। तो आप पढ़े होंगे कि कुल का रक्षा न रूप से होता है, न योग से होता है, न समाज से, चरित्र से होता है। आपके चरित्र से कुल अर्थात कि आपके वंश की रक्षा होगा, तो ऑप्शन सी 39 नंबर प्रश्न का सही उत्तर है। आगे बढ़ेंगे 40 नंबर प्रश्न, जल्दी जल्दी आंसर दीजिए ताकि पूरे मॉडल पेपर को आज के क्लास में हम समाप्त कर दें। कह रहे किसके छह अंग हैं? व्याकरण के, कि वेद के, कि पुराण के, कि ईश्वर के? किसके छह अंग है? प्रश्न आपसे यही पूछा जा रहा है, तो सही सटीक उत्तर देने का प्रयास करेंगे सभी विद्यार्थी। किसके छह अंग है?
प्रश्न आपसे यही पूछा गया है, तो अगर आप पढ़े होंगे तो देखिए यहाँ पे वेद है, लेकिन मेरे दृष्टिकोण से यहाँ पे वेदांग होना चाहिए था, तब ये सही आंसर हो जाता ऑप्शन बी, क्योंकि हम लोग पढ़ते हैं वेदांग के कितने अंग है, छह अंग है, यही ना हम लोग पढ़ते हैं। वेदांग के वेद तो चार ही हैं, वेदांग के छह अंग है, वेद चार हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। और वेदांग हम लोग पढ़ते हैं छह है, शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद, ज्योतिष। कौन कौन है? शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद, ज्योतिष, ये छह वेदांग हैं, तो ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। और वेद रहा था तो वेद चार है। आगे बढ़ते हैं इकतालीस नंबर प्रश्न, करें छात्र किसके शास्त्रों से अवगत होगा? तो छात्र को संस्कृत शास्त्र के बारे में बता रहे हैं उनके टीचर, तो ऑप्शन डी सही आंसर कर देना है इकतालीस का। काफी शानदार आंसर देते चलिए, नहीं मालूम है चिंता की कोई बात नहीं, इसलिए तो क्लास आपके लिए इतना पहले आयोजित किया जा रहा है और सबका सही उत्तर मैं बता रहा हूं ताकि आपको याद करने में कोई दिक्कत ना हो और एग्जाम में भी कोई परेशानी ना हो। तो संस्कृत सही उत्तर होगा इकतालीस का ऑप्शन डी। आगे बढ़ते हैं सर, बयालीस नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर जैसे ही प्रश्न आए कमेंट में कोई इधर उधर की बात नहीं, सीधे सीधे प्रश्न पढ़िए और उत्तर दीजिए। प्रश्न आपसे कह रहा है कि लंब प्लस उदर का संधि क्या है? लंब प्लस उदरह का संधि क्या होगा? प्रश्न यही पूछा जा रहा है। तो बयालीस नंबर प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए लंबोदरह, बिल्कुल सही, आसान संधि था। आगे बढ़ेंगे तैंतालीस नंबर प्रश्न, कह रहे दलित पुरुष का नाम क्या था? देखिए कितना शानदार प्रश्न है। कह रहे दलित पुरुष का नाम क्या था? ऑप्शंस चारों आपके सामने है, राम जन्म राम की राम की परवेश राम की राम परवेश राम। तो क्या नाम था? राम परवेश राम, करमवीर कथा में हम लोग पढ़े हैं, तो ऑप्शन डी। आगे बढ़ेंगे सर, चौवालीस नंबर प्रश्न की बात करेंगे। देखते हैं चौवालीस नंबर प्रश्न कितने विद्यार्थी सही से उत्तर दे पाते हैं। तो इतिहास में भी प्रश्न आप पढ़े होंगे कि स्वामी दयानंद ने किसकी स्थापना किया? स्वामी दयानंद किसके संस्थापक थे? आर्य समाज के कि ब्रह्मा समाज के कि समग्र विकास की संस्कृत समाज? तो ब्रह्मा समाज के तो संस्थापक राजा राम मोहन राय थे, लेकिन आर्य समाज के संस्थापक जो थे वो स्वामी दयानंद थे। कब स्थापना हुआ था आर्य समाज का, मैं आपसे ये प्रश्न पूछ रहा हूं, तो अगर आपको मालूम होगा तो कहिएगा 1875 में। कहां पे हुआ था सर जी? तो मुंबई में, याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं सर, 45 नंबर प्रश्न कह रहे किसका नाम मूल शंकर था? जल्दी से बताइए किसका नाम मूल शंकर था? विवेकानंद का कि कालिदास का कि दयानंद का कि विरजानंद का? तो हम लोग पढ़ते हैं कि दयानंद का नाम मूल शंकर था, तो सर ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा 45 का। काफी शानदार, काफी एग्जाम के लेवल के प्रश्न की हम लोग चर्चा कर रहे हैं, तो अंत तक बने रहना है। 100 प्रश्न याद कर लेंगे, ऐसे 2-3 सेट आप याद कर लेते हैं तो 50 में 50 ऑब्जेक्टिव आपका सही हो जाएगा। कह रहे किसका नाम मूल शंकर था सर? तो दयानंद का, तो 45 का हो जाएगा ऑप्शन सी। आगे बढ़ेंगे सर, 46 नंबर प्रश्न की बात करें तो प्रश्न कह रहा है कि घर में आग लगने पर कौन नहीं भागा? तो ये तो बउआ टाइप प्रश्न है, जानते हैं घर में जब धूर्त लोग और आलसियों की संख्या बढ़ने लगा, धूर्त लोग आलसी बनकर रहने लगे, तो वहां पे आग लगाया गया। आग को देखकर धूर्त लोग तो भाग गए लेकिन आलसी नहीं भागे सर, तो ऑप्शन बी 46 का सही आंसर है। 47 नंबर प्रश्न की बात करें तो प्रश्न कर रहा है अथर्ववेद में कितने मंत्र दर्शनवती अर्थात कि ऋषि पत्नियों का वर्णन है?
ऑप्शंस चारों आपके सामने है, 20, 25, 24, 5। क्या होगा सही उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है सैंतालीस, और सैंतालीस का आगे ए बी सी डी जो आपको लग रहा है सही उसको लिखकर कमेंट करेंगे। तो जो भी छात्र छात्राएं सैंतालीस का कमेंट कर रहे हैं ऑप्शन डी आपका चला आंसर बिल्कुल सही है। आप संस्कृत में आसानी से सौ में सौ ला सकते हैं। अथर्ववेद में कितनी ऋषि पत्नियों का उल्लेख है? पांच। हम लोग पढ़ते हैं अथर्ववेद में आपके पांच और ऋग्वेद में 24 मंत्र दर्शनवती ऋषिकाओं का उल्लेख है। तो ऋग्वेद पूछता तो 24 होता, अथर्ववेद पूछा है तो 5, जिसमें कुछ मंत्र दर्शनवती ऋषिकाओं का नाम की हम लोग चर्चा कर लें तो यमी, अपला, उर्वशी, इंद्राणी, इंद्राणी ये सभी क्या है, मंत्र दर्शनवती ऋषिकाएं हैं। चलिए तो ऋग्वेद में 24 याद रखेंगे, अथर्ववेद पूछा था तो 5। 48 नंबर प्रश्न करा है कि चंद्रादित्य की रानी कौन थी? चंद्रादित्य की रानी कौन थी? तो विजय भट्टारिका चंद्रादित्य की रानी थी, तो ऑप्शन बी सही आंसर याद रखना है। आगे बढ़ेंगे सर, उनचास नंबर प्रश्न है पहले चैप्टर से, कह रहा है मंगलम पाठ में किस प्रकार के मंत्र हैं? मंगलम पाठ में किस प्रकार के मंत्र हैं? तो पद्यात्मक, बिल्कुल सही, पद के रूप में लिखे गए हैं, तो ऑप्शन ए उनचास का सही आंसर है। जैसे ही ऑप्शन ए पे आपको दिखाई दे ऑप्शन ए कमेंट करना, नीचे आपको पढ़ने की भी आवश्यकता नहीं है। पचास नंबर प्रश्न कर रहा है वेदाहमेतम पुरुषम महांतम मंत्र किस उपनिषद से लिया गया है? वेदाहमेतम पुरुषम महांतम मंत्र किस उपनिषद से लिया गया है? कठोपनिषद, श्वेता श्वेतर उपनिषद, मुंडकोपनिषद, ईशावास्य उपनिषद। तो मैं शुरू में ही बता दिया कि मंगलम पाठ में कौन श्लोक किस उपनिषद से है, भारत में पाठ में कौन सा श्लोक किस पुराण से है, तो मैंने आपको लिखा दिया, लेकिन मंगलम पाठ का भी याद रखेंगे। तो ये पचास नंबर प्रश्न की सही आंसर की बात करें तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, श्वेता श्वेतर उपनिषद से लिया गया है, तो ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। देखिए एग्जाम में आपसे सौ ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछे जाएंगे या साठ, लेकिन आपको पचास का ही उत्तर देना है। लेकिन यहाँ पे हम लोग पूरा सौ में सौ ऑब्जेक्टिव प्रश्न सीख लेना है, ताकि यहाँ से सीधे सीधे प्रश्न टकराएगा तो आपको एग्जाम में कोई दिक्कत नहीं होगा, क्योंकि आगे महत्वपूर्ण है। बुक तो आप हिंदी में पढ़ के कवर कर लेंगे, लेकिन व्याकरण से किस रूप में प्रश्न आया है, संस्कृत व्याकरण कौन कौन टॉपिक इस साल के लिए महत्वपूर्ण है, इसको ध्यान से समझिएगा। इक्यावन नंबर प्रश्न कह रहा है पद का मूल रूप क्या होगा? संस्कृत व्याकरण से प्रश्न है, इसमें कुछ नहीं सोचना है, जल्दी से आंसर दीजिए, नहीं मालूम है तो सही उत्तर और जो मैं बता रहा हूं उसे याद रखेंगे। सह पद इसका मूल रूप क्या है, कि किसका शब्द रूप हम पढ़ते हैं तो उसमें सह आता है, प्रश्न यही पूछा जा रहा है, तो इक्यावन का सही आंसर है ऑप्शन बी। तत् का हम लोग पढ़ते हैं तो उसी में सह आता है, तो ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। बावन नंबर प्रश्न कह रहा है दुर्गति में कौन सा उपसर्ग है? दुर्गति में कौन सा उपसर्ग है, प्रश्न यही पूछा जा रहा है, तो बावन नंबर प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी, दूर उपसर्ग है। कौन सा उपसर्ग है सर? दूर उपसर्ग है, तो याद रखेंगे ऑप्शन बी सही आंसर हो गया। यहां से संस्कृत व्याकरण से प्रश्न शुरू हो गए हैं, तो आपको संस्कृत व्याकरण बुक दोनों पे समान रूप से फोकस करने की आवश्यकता है। कर रहा है तिरपन नंबर प्रश्न, पठ प्लस घैया से कौन सा शब्द बनेगा?
पठ प्लस घ से, घ क्या है तो एक प्रत्यय है, तो उसी से पूछा जाए। आप समझते हैं उपसर्ग कहाँ पे लगता है, शब्द के पहले, और प्रत्यय लगते हैं शब्द के बाद में। तो पठ प्लस घ से कौन सा शब्द बनेगा सर, प्रश्न यही पूछा जा रहा है। तो तिरपन का याद रखेंगे ऑप्शन बी पाठ। क्या बनता है, पाठ। आज देखिए यहां से आपको क्या जानकारी मिल गया कि प्रत्यय भी आपको पढ़ लेना है। आगे बढ़ेंगे चौवन नंबर प्रश्न करें नेता का स्त्रीलिंग क्या होगा। तो सोचिए आसान प्रश्न है, इसमें तो कुछ आपको दिमाग लगाने की आवश्यकता नहीं है। जल्दी से सही उत्तर देने का प्रयास कीजिए। देखते हैं चौवन नंबर प्रश्न का कितने विद्यार्थी सबसे पहले सही और सटीक उत्तर कमेंट करते हैं। नेता का स्त्रीलिंग क्या होता है, तो कहिएगा सर तो हम हिंदी में भी पढ़े हैं नेत्री, बिल्कुल सही, नेत्री होता है गुरुजी, ऑप्शन बी याद रखेंगे। पचपन नंबर प्रश्न कर रहा है उ अ से के मेल से कौन सा वर्ण बनेगा। उ प्लस अ से क्या बनता है, बउआ टाइप प्रश्न है। पचपन का सही आंसर है देखिए वो कहाँ पे है, तो ऑप्शन है, तो यही सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे सर छप्पन नंबर प्रश्न कर रहा है किस समास में सभी पद प्रधान होते हैं, जल्दी से बताइए। तो हिंदी में भी आप पढ़े होंगे, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होना चाहिए। कह रहा है किस समास में सभी पद प्रधान होते हैं, द्वंद्व में कि द्विगु में कि कर्मधारय में कि अव्ययी भाव में। जल्दी से इसका उत्तर देने का प्रयास करेंगे सभी विद्यार्थी, किस समास में सभी पद प्रधान होते हैं। तो छप्पन नंबर प्रश्न का जो भी विद्यार्थी कह रहे हैं कि सर द्वंद्व समास में, बिल्कुल सही, द्वंद्व समास में योजक चिन्ह लगता है और इसमें दोनों पद प्रधान होते हैं, जैसे माता पिता तो माता और पिता, भाई बहन तो भाई और बहन, तो ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। संतावन नंबर प्रश्न की बात करें तो प्रश्न कह रहा है चंद्रशेखर में कौन सा समास है, तो शेखर पर हो जिसके चंद्रमा अर्थात कि भगवान शिव, तो कौन समास हो गया, बहुव्रीहि समास, बिल्कुल सही, ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। अंठावन नंबर प्रश्न कह रहा है गायक का विच्छेद क्या होगा, ये भी प्रश्न कई बार पूछा गया है। गायक का विच्छेद बताइए होगा, प्रश्न यही पूछा जा रहा है। तो गायक का विच्छेद अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इसका हो जाएगा गई प्लस अकह, तो ऑप्शन बी पे दिया गया है, तो यही सही आंसर है। उनसठ नंबर प्रश्न कर रहा है कौन क्रिया के संपादन में स्वतंत्र होता है, आपको बताना है कौन क्रिया के संपादन में स्वतंत्र होता है, प्रश्न आपसे यही पूछा जा रहा है। देखते हैं कितने विद्यार्थी इसका सही से उत्तर दे पाते हैं। तो हम लोग पढ़ते हैं जो कारक में हम लोग पढ़ेंगे सूत्र, तो उसमें आता है स्वतंत्रतः कर्ता, या इसी को आप पढ़े होंगे क्या, तो कर्तरी प्रथमा, अर्थात कि कर्ता कारक में प्रथमा विभक्ति होती है, तो इसी को बोलते हैं स्वतंत्रतः कर्ता। कर्ता स्वतंत्र है, कौन स्वतंत्र है सर, कर्ता, ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे साठ नंबर प्रश्न करें क्रीडतु किस लकार का रूप है, जल्दी से बताएंगे। क्रीडतु जो है, क्रीड का आप लोग धातु रूप से प्रश्न है कि किस लकार में आता है क्रीडतु, प्रश्न यही पूछा जा रहा है। ऑप्शंस चारों आपके सामने है, जल्दी से बताइए। तो इसके लिए देखिए संस्कृत व्याकरण का अध्ययन किए होंगे तभी आप जवाब दे पाएंगे कि लोट लकार में आता है। नहीं किए थे अध्ययन कोई बात नहीं, इसको याद रखेंगे क्योंकि सभी महत्वपूर्ण प्रश्न है। करें वीणा पाड़ी में कौन समास है, वीणा पाणी में कौन समास है, प्रश्न यही पूछा जा रहा है। तो अभी मैंने ऊपर बताया सरस्वती अर्थात कि जिसके पाणी में वीणा हो, तो ऑप्शन ए बहुव्रीहि समास। आगे बढ़ेंगे सर, बासठ नंबर प्रश्न करें मंदम मंदम नुदती पवन, मंदम मंदम नुदती पवन वाक्य में मंदम मंदम पद में द्वितीया विभक्ति किस सूत्र से हुई है, प्रश्न यही पूछा जा रहा है सर। तो बासठ का सही आंसर है ऑप्शन ए क्रिया विशेषण द्वितीया, बिल्कुल सही। आगे बढ़ते हैं सर, तिरसठ नंबर प्रश्न करे सहर्थे तृतीया का उदाहरण क्या है, इसे बताइए। सहर्थे तृतीया, देखिए जो कारक सूत्र, जो कारक में हम लोग पढ़ते हैं विभक्ति सूत्र कारक सूत्र में, तो उसको जरूर याद रखेंगे, वहां से खूब प्रश्न आता है हर साल। सहर्ते तृतीया का उदाहरण क्या है, प्रश्न आपसे यही पूछा जा रहा है। तो रामेन सह सीता गच्छति, ये सहर्ते तृतीया सूत्र का उदाहरण है, तो ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। चौसठ नंबर प्रश्न कर रहा है पीताम्बर में कौन समास है सर, तो पीताम्बर में कौन समास है, तो बहुव्रीहि, ये तो सब पीताम्बर जो भी ऊपर हम लोग पढ़े थे, इसका सही उत्तर यही हो जाएगा ऑप्शन बी। आगे बढ़ते हैं सर, पैंसठ नंबर प्रश्न कह रहा है आपसे कुमार संभव कौन सा समास है, तो कुमार संभव तत्पुरुष समास का उदाहरण है, तो ऑप्शन देखिए संस्कृत व्याकरण के प्रश्न है, तो मैं प्रश्न का उत्तर जल्दी से बता रहा हूं क्योंकि आपको अगर पढ़े होंगे तो आप इसका जवाब दे पाएंगे, नहीं पढ़े होंगे तो कोई चिंता की बात नहीं, आप यहां से प्रश्न याद रखेंगे कि कुमार संभव तत्पुरुष समास का उदाहरण है। सिक्सटी सिक्स नंबर प्रश्न कर रहा है गजानाम राजा का समस्त पद क्या होगा, इस समस्त पद पूछ रहा है गजानाम राजा, तो गजराज को बोलते हैं, बिल्कुल सही, ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़े सर, सड़सठ नंबर प्रश्न की बात करें, देखिए यहां से आपको ये भी सीखने को मिल रहा है कि व्याकरण के किस किस खंड से किस किस रूप में प्रश्न आ रहा है। तो अगर व्याकरण का वो खंड जब भी आप पढ़ें संस्कृत व्याकरण, क्योंकि देखिए सब विषय पे बराबर आपको फोकस करना चाहिए, क्योंकि संस्कृत में भी आपको सौ अंक ही मिलेगा, मैथ में भी सौ अंक ही मिलेगा, तो संस्कृत में भी अगर अंक आपका कम होता है तभी आपको समस्या का सामना करना पड़ सकता है। काफी विद्यार्थी संस्कृत काफी आसान है, काफी विद्यार्थी निन्यानवे सौ पिछले साल इसी चैनल से पढ़ के लाए थे। तो इसके लिए आपको क्या करना है, बस दो काम कर लीजिएगा, एक तो जो ये मॉडल पेपर आ रहा है इसको याद कर लीजिए, और दूसरा को सब्सक्राइब कीजिए, प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइए और आपको Bihar board class ten Sanskrit नाम से प्लेलिस्ट मिल जाएगा, उसमें सभी चैप्टर को मैं पढ़ा दिया हूं, उतना पढ़ लीजिएगा, ऑब्जेक्टिव में आपका आसानी से पचास में पचास सही हो जाएगा। कह द्रक्ष्यति किस लकार का रूप है सर, प्रश्न यही पूछा जा रहा है। तो सड़सठ का जो भी विद्यार्थी कमेंट किए हैं कि ऑप्शन डी लिट लकार, आपका चला आंसर बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं सर, अड़सठ नंबर प्रश्न की बात करें तो प्रश्न कह रहा है नयति का मूल धातु क्या है, तो नयति का मूल धातु आप जानते हैं नी है सर, तो ऑप्शन डी अड़सठ का सही आंसर हो जाएगा। उनहत्तर नंबर प्रश्न की बात करें तो प्रश्न कर रहा है एधि का मूल धातु क्या है, सीधे सीधे देखिए सभी धातु रूप से पूछा जा रहा है। एधि का मूल धातु क्या है, प्रश्न यही पूछ रहा है, तो अस, अस्त में आता है एधि, बिल्कुल सही, ऑप्शन डी सही आंसर याद रखेंगे। सत्तर नंबर प्रश्न की बात करें तो कह रहा है संगम का संधि विच्छेद क्या होगा।
आपको बताना है सर जी कि संगम का संधि विच्छेद क्या होगा। संधि विच्छेद जरूर पढ़ लीजिएगा ध्यान से, संधि और संधि विच्छेद काफी महत्वपूर्ण है इस साल के एग्जाम के लिए। तो संगम का संधि विच्छेद क्या होगा सर? तो सम प्लस गम, ऑप्शन बी बउआ टाइप प्रश्न था। आगे बढ़ते हैं इकहत्तर नंबर प्रश्न, ये भी बउआ टाइप प्रश्न है, जल्दी से आंसर दीजिए। आप जब छोटे होंगे तभी से प्रश्न पढ़े होंगे। ई औ के मेल से नया वर्ण क्या बनेगा सर? ई प्लस अ से नया वर्ण क्या बनेगा, प्रश्न यही पूछा जा रहा है। तो ई प्लस अ से क्या बनता है जल्दी से बताएंगे। तो इकहत्तर नंबर प्रश्न का जो भी विद्यार्थी कर रहे हैं सर य बनता है, अर्थात कि ऑप्शन ए आपका चला आंसर बिल्कुल सही है। ये आगे बढ़ेंगे सर, बहत्तर नंबर प्रश्न की बात करें, सभी बउआ टाइप प्रश्न पूछा जा रहा है। ये सभी प्रश्न एग्जाम में आपको सबसे पहले बनाना नहीं मालूम है तो याद कर लीजिए, आपके लिए आसान हो जाएगा। उ प्लस अ के मेल से नया वर्ण क्या बनेगा? उ प्लस अ के मेल से नया वर्ण व बनता है सर, ऑप्शन सी। उ प्लस अ से क्या बनता है? व बनता है, याद रखेंगे, ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। तिहत्तर नंबर प्रश्न करे पुस्तकालय का संधि विच्छेद। देखिए अभी बउआ टाइप प्रश्न मैं क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि आप छोटे बच्चे होंगे, बउआ होंगे तब से प्रश्न पढ़ रहे हैं। पुस्तकालय का संधि विच्छेद, विद्यालय का संधि विच्छेद हम लोग काफी दिन से सीखते आ रहे हैं। तो पुस्तकालय का संधि विच्छेद क्या होता है सर? पुस्तक प्लस आलय, बिल्कुल सही, ऑप्शन ए। काफी विद्यार्थी तिहत्तर का ऑप्शन ए कमेंट कर रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, चौहत्तर नंबर प्रश्न कह रहा है निरोतो अभवत में कौन संधि है? निरोतो अभवत में कौन संधि है? तो ये तो मैं ऑफलाइन क्लास में भी पढ़ाता हूँ संस्कृत व्याकरण, तो मैं बताता हूँ। यहाँ पे जैसे ही साइन आए न चलाइए, साइन आए यहाँ पे जैसे ही आए निरतो अभवत में ये साइन, यही हो जाता है पूर्व रूप संधि, बिल्कुल सही, ऑप्शन डी याद रखेंगे। पहचानने का ट्रिक हो गया, पूर्व रूप में साइन आएगा ही तो ऑप्शन डी सही उत्तर है। पचहत्तर नंबर प्रश्न, फिर बउआ टाइप प्रश्न है, करा अ प्लस उ के मेल से कौन सा शब्द बनेगा? कहिएगा सर ये तो हम बिल्कुल सही उत्तर इसका देंगे, बिल्कुल आप सभी विद्यार्थी एक साथ आंसर कमेंट करेंगे। अ प्लस उ से कौन सा वर्ण बनेगा? देखिए जितना इस टाइप का आता है अ प्लस ई ए, ये सभी मैं आपको बता दिया, तो पचहत्तर का सही आंसर है ऑप्शन बी। इसलिए मैं बोल रहा हूँ इतना प्रश्न याद कर लेंगे, इससे बाहर क्या प्रश्न पूछेगा, अ प्लस उ से ओ हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, सेवेंटी सिक्स नंबर प्रश्न की बात करें, जल्दी जल्दी आंसर दीजिए क्योंकि हम लोग को पूरा सौ प्रश्न समाप्त करना है। कह रहा है आपसे कि अधि उपसर्ग में कौन सा शब्द बनेगा? अधि उपसर्ग से कौन सा शब्द बनेगा? तो उपसर्ग जो है शब्द के पहले लगता है, उच्चारण करके देखिए किसमें अधि आ रहा है, यही प्रश्न पूछा जा रहा है। तो आपके छिहत्तर नंबर प्रश्न की सही आंसर है ऑप्शन ए अधिकार, बिल्कुल सही, ऑप्शन ए सही उत्तर आपको कर देना है। सतहत्तर नंबर प्रश्न कह रहा है रामेन साकम लक्ष्मणः गच्छति वाक्य में अव्यय क्या है?
रामेन साकम लक्ष्मण गच्छति वाक्य में अव्यय क्या है सर, प्रश्न यही पूछा जा रहा है। तो देखिए ध्यान से, अव्यय क्या होता है, तो क्रिया या काल के अनुसार जिसका रूप नहीं बदले तो साकम का रूप नहीं बदलता है, तो ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अठहत्तर नंबर प्रश्न, करें रामः दिवा पठति वाक्य में अव्यय क्या है। तो रामः दिवा पठति में तो मैं भी बता दिया जिसका रूप नहीं बदले आपके वचन काल के अनुसार, तो ऑप्शन बी पे दिया, दीवा जो दूसरा शब्द है ऑप्शन डी पे दिया गया है, यही सही उत्तर हो जाएगा। 79 नंबर प्रश्न की बात करें सर, तो प्रश्न करा है प्र उपसर्ग से कौन सा शब्द बनेगा। तो मैंने बताया ऊपर कि उपसर्ग शब्द के पहले लगता है, देखिए किसमें प्र है, कहेगा सर बउआ टाइप प्रश्न है, परवेश में है, बिल्कुल सही सर, ऑप्शन ए 79 का सही उत्तर याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, काफी विद्यार्थी सही और सटीक उत्तर दे रहे हैं, आपको क्लास छोड़कर नहीं भागना क्योंकि संस्कृत भी सौ मार्क्स का ही है, तो पूरा अंत तक देखिए समझिए, नहीं मालूम है चिंता की कोई बात नहीं, मैं सही उत्तर बता रहा हूं, याद रखेंगे। कह रहा है परा उपसर्ग से कौन शब्द बनेगा, देखिए कितना आसान हो गया, पढ़ के देखेंगे कौन शब्द में आगे परा है, तो एक में है परामर्श, तो यही हो जाएगा, बिल्कुल सही ऑप्शन बी। ये सब क्लास से आपको क्वेश्चन सॉल्व करने का हैबिट डेवलप करना है। आगे बढ़ते हैं इक्यासी नंबर प्रश्न, इसका उत्तर सभी विद्यार्थी दीजिए तो सही से उत्तर क्या होगा कि अभी उपसर्ग से कौन सा शब्द बना है। देखिए यहाँ पे ध्यान से, अभी उपसर्ग से कौन सा शब्द बना है, यही प्रश्न पूछा जा रहा है, तो अभियोग, बिल्कुल सही, अभियोग बना है सर, तो ऑप्शन बी याद रखना है। आगे बढ़ते हैं बरासी नंबर प्रश्न, कह रहा है पठंतु किस लकार का रूप है, किस लकार में पठ धातु का जब धातु रूप पढ़ते हैं उसी से प्रश्न है कि पठंतु किस लकार का रूप है, तो लिट लकार का याद रखेंगे ऑप्शन बी। आगे बढ़ेंगे सर तिरासी नंबर प्रश्न, कह रहा है पठ प्लस कत्वा से कौन सा शब्द बनेगा, तो पठ प्लस कत्वा पठित्वा, क्या होता है पठ प्लस कत्वा पठित्वा, कहाँ है तो सी पे है, तो इसलिए यही उत्तर होगा। ध्यान से अंत तक बने रहिए, एक एक प्रश्न को समझते चलिए। अब देखिए प्रक्ष प्लस कत्वा उसी से पूछ रहा है, तो पठ प्लस कत्वा क्या हुआ था पठित्वा, तो प्रक्ष प्लस कत्वा परीक्षित्वा, तो ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। देखिए उसी पे है, अगर ऐसा प्रश्न आ गया एग्जाम में आपको गलत नहीं करना है। कह रहा है पठ प्लस सत्री के योग से कौन सा शब्द बनेगा, सत्री प्रत्यय लगाने से कौन सा शब्द बनेगा, प्रश्न यही पूछा जा रहा है, तो ये न में बदला जाता है, तो पठ में सत्री लगाए तो पठन बनेगा, बिल्कुल सही ऑप्शन ए, काफी शानदार। आगे बढ़ते हैं सर 86 नंबर प्रश्न, क्री प्लस त्रिच के मेल से क्या बनेगा, क्री प्लस त्रिच के मेल से क्या बनेगा सर, कर्ता बनता है, बिल्कुल सही। देखिए कितना शानदार प्रश्न मिल गया, क्री प्लस तीज से कर्ता बनता है, ऑप्शन बी। आगे बढ़ते हैं सर सतासी नंबर प्रश्न कह रहा है राघवः में कौन सा तद्धित प्रत्यय है, राघव वह आ रहा है अंतिम में, ये ध्यान से देखिए इसी पे प्रश्न टिका हुआ है, तो अण प्रत्यय है तद्धित, तो ऑप्शन सी सही आंसर कर देंगे। आगे बढ़ते हैं अठासी नंबर प्रश्न कह रहा है पितामही में कौन सा स्त्री प्रत्यय है? पितामही ये प्रश्न पूछ रहा है, तो अट्ठासी का देखेंगे तो मही ई आ रहा है, तो ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा आपका अट्ठासी का। काफी शानदार। आगे बढ़ते हैं सर 89 नंबर प्रश्न कह रहा है ज्येष्ठ प्लस टाप के योग से कौन सा शब्द बनेगा? जल्दी जल्दी उत्तर दीजिए, नहीं मालूम है तो मैं सही उत्तर बता रहा हूं, याद करते चलेंगे। सभी संस्कृत व्याकरण से प्रश्न है। ज्येष्ठ में टाप स्त्री प्रत्यय लगाएंगे तो क्या बनता है सर? तो ज्येष्ठा बनता है, बिल्कुल सही ऑप्शन है। आगे बढ़े नब्बे नंबर प्रश्न को समझ लें तो प्रश्न आपसे कह रहा है कि नदी में कौन सा स्त्री प्रत्यय है? जल्दी से बताइए नदी में कौन सा स्त्री प्रत्यय का यूज किया गया है, प्रश्न यही पूछा जा रहा है। तो नब्बे नंबर प्रश्न का जो भी विद्यार्थी करे ऑप्शन ए डी समझिए आपके संस्कृत व्याकरण की तैयारी शानदार है। इक्यानवे नंबर प्रश्न कह रहा है रजकी में कौन सा स्त्री प्रत्यय है? जल्दी से बताइए रजकी में कौन सा स्त्री प्रत्यय है? तो इसमें नदी के भांति डी सी है, बिल्कुल सही, ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। बानवे नंबर प्रश्न की बात करें सर तो प्रश्न कर रहा है मातुल का स्त्रीलिंग क्या होगा? काफी शानदार प्रश्न है, एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है, तो याद रखेंगे मातुल का स्त्रीलिंग मातुलानी होता है, तो ऑप्शन बी। आगे बढ़े सर तिरपन नंबर तिरानवे नंबर प्रश्न तो कह रहे मधुर प्लस घैया से कौन सा शब्द बनेगा? बताइए कितना सभी प्रत्यय से प्रश्न आ गया, तो ये प्रत्यय अगर आप पढ़ेंगे तभी इसका उत्तर दे पाएंगे। मधुर्यम बनता है, तो ऑप्शन सी सही आंसर कर देना है। चौरानवे नंबर प्रश्न कह रहे प्रभु प्लस तल के योग से क्या बनेगा? प्रभु प्लस तल के योग से क्या बनेगा सर? प्रभुता बनता है, याद रखेंगे प्रभु प्लस तल प्रभुता, ऑप्शन बी सही आंसर है। काफी शानदार। आगे बढ़ते हैं पंचानवे नंबर प्रश्न कह रहे गंगा प्लस डक के योग से क्या बनेगा? तो गंगा प्लस डक के योग से गंगेय बनता है सर, तो ऑप्शन सी सही उत्तर कर देना है। आगे बढ़े सर छियानवे नंबर प्रश्न की बात करें तो प्रश्न कर रहा है डैश डैश पिता आपनम गतः वाक्य में रिक्त स्थान पर कौन सा पद होगा? यहां पे बोलिए कौन सा पद होगा? काफी शानदार प्रश्न है। तो रुदती बाल के पिता अपनगतः, तो ऑप्शन सी सही आंसर कर देना है 96 का। अंत तक बने रहेंगे। अब अंतिम दो तीन प्रश्न और बचा है उसको भी सीखते हैं। संतानवे नंबर प्रश्न पे हम लोग पहुंच चुके हैं। कह रहा है समय के युग में कौन सी विभक्ति होती है? तो समय के युग में देखिए सीधे सीधे कारक सूत्र है, विभक्ति सूत्र है, अगर आप पढ़े होंगे तभी इसका उत्तर दे पाएंगे, नहीं पढ़े तो याद रखिए समय के योग में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग करेंगे सर, ऑप्शन भी सही आंसर याद रखना है। आगे बढ़ते हैं अंठानवे नंबर प्रश्न कह रहा है निर्धारण करने में, निर्धारण करने के योग में कौन सी विभक्ति होती है सर? प्रश्न यही पूछा जा रहा है। तो निर्धारण करने के योग में षष्ठी विभक्ति होती है, काफी शानदार, ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं निन्यानवे नंबर प्रश्न कह रहा है निम्न में ओष्ठ से उच्चारण करने वाला वर्ण कौन है? निम्न में ओष्ठ से उच्चारण करने वाला ओष्ठ उ उ देखिए कहां से आ रहा है, ओष्ठ से, तो ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। कह रहा है ट वर्ग का उच्चारण स्थान क्या है? ट वर्ग में ट ठ ड ढ, इसका उच्चारण कहां से हम लोग करते हैं? तो मूर्धा। देखिए ट ठ सभी मूर्धा से आ रहा है, तो ऑप्शन डी सही आंसर कर देना है 100 नंबर प्रश्न का। तरह आज के क्लास के माध्यम से हम लोग 100 ऑब्जेक्टिव प्रश्न की चर्चा कर ली है। आपके पास संस्कृत के 100 ऑब्जेक्टिव प्रश्नों का कमांड हो चुका है। सभी प्रश्न महत्वपूर्ण है, इसलिए सभी प्रश्न का आंसर याद कर लेंगे। नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि आज के 100 में से आपने कुल कितना प्रश्न सही किया, इस हमें भी पता चलता है कि आपकी तैयारी किस स्तर की है। और उसके साथ साथ कोई भी क्लास आपको देखना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से जाकर देख लीजिएगा। फिर कल मिलेंगे, आप कमेंट भी कर सकते हैं कि कौन सा क्लास कल आप चाहते हैं, उसी क्लास की चर्चा हम लोग करेंगे। तब तक के लिए खूब पढ़ाई कीजिए, सभी प्रश्नों का बार बार रिविजन करते रहिए। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।